TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Ontario में सूबाई हुकूमत का जराइम से निमटने के लिए भारी सरमायाकारी का फैसला। आइंदा तीन सालों में पिछहत्तर मिलियन डॉलर से ज़ायद खर्च किए जाएंगे। सूबे के प्रीमियर का कहना है कि अपने लोगों को महफूज रखना चाहते हैं। कनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में तूफ़ान ने तबाही मचा दी। वैंकूवर में निज़ाम ज़िंदगी दरहम बरहम हो गया। हज़ारों अफराद नकल मकानी पर मजबूर। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी, मरीजों की मजमूई तादाद सत्रह लाख छप्पन हज़ार आठ सौ तेईस तक जा पहुँची, जबकि हलाकतें उनतीस हज़ार चार सौ इकतीस हो गईं। चीन ने मुआशी मैदान में अमरीका को शिकस्त दे दी। चीन दुनिया का अमीर तरीन मुल्क बन गया। चीन की मजमूई मुआशी मालियत 120 ट्रिलियन डॉलर है। नवजोत सिंह सिद्धू 20 नवंबर को पाकिस्तान आएंगे। नवजोत सिंह सिद्धू का पाकिस्तान का दूसरा दौरा होगा। सिद्धू 20 नवंबर को करतारपुर का दौरा करेंगे और मजहबी रसूमात अदा करेंगे। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद पच्चीस करोड़ आठ लाख अस्सी हज़ार नौ सौ अट्ठाईस तक जा पहुँची। मूज़ी वायरस से अमवात इक्यावन लाख बयालीस हज़ार एक सौ साठ हो गईं। तेईस करोड़ बारह लाख बासठ हज़ार दो सौ तिरासी कोरोना मरीज़ सेहतयाब। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में सूबाई हुकूमत ने जराइम से निमटने के लिए भारी सरमायाकारी का फैसला किया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ओंटारियो में सूबाई हुकूमत ने जराइम से निपटने के लिए भारी सरमायाकारी का फैसला किया है। हुकूमत सूबे में मुसल्लह तशद्दुद के तदारुक के लिए अगले तीन सालों में पिछहत्तर अशारिया एक मिलियन डॉलर की सरमायाकारी करेगी। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड का कहना है कि उन्हें उम्मीद है कि फंडिंग मंशियात की सप्लाई चेन्स को मुतासिर करेगी और तहकीकाती मुआवनत में मदद करेगी। उनका कहना था कि ये हमारी कम्युनिटी को महफूज रखने के बारे में है, ये हमारे बच्चों को महफूज रखने के बारे में है। डग फोर्ड ने बताया कि ये इकदामात गैंग की सरगर्मियों और मंशियात और इंसानी स्मगलिंग में खलल डालेंगे, जो इन जराइम पेशा अनासर को फंड फराहम करते हैं। इस फंड से गैर कानूनी मंशियात की रोकथाम के लिए इंटेलिजेंस के दफ्तर का क़याम किया जाएगा ताकि सरहद पार से इंसानी स्मगलिंग और मंशियात और बंदूकों की स्मगलिंग को रोका जा सके और साथ ही एक नया gun and gang mobile prosecution unit जो इस वक्त से बड़े बंदूकों और गैंग केसों पर मुकदमा चलाएगा।
कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया के साहिली शहर वैंकूवर में क़यामत खेज़ तूफ़ान ने मामूलात ज़िंदगी दरहम बरहम कर दिए। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया के साहिली शहर वैंकूवर में क़यामत खेज़ तूफ़ान ने मामूलात ज़िंदगी दरहम बरहम कर दिए। हुक्काम के मुताबिक सदी में एक बार आने वाले शदीद तूफ़ान ने वैंकूवर शहर के अतराफ सड़कों और रेल लाइन को भारी नुकसान पहुंचाया है। शदीद सैलाब के बायस दो मोटरवेज बंद कर दी गईं। खौफनाक तूफ़ान ने हज़ारों लोगों को अपने घर छोड़ने पर मजबूर कर दिया। हाईवे पर होने वाली लैंड स्लाइडिंग से एक खातून जाँ बहक जबकि दो दीगर अफराद लापता हैं। दो रोज़ कबल हुई बर्फबारी के बाद शहर में गाड़ियों को बर्फीले सैलाबी पानी में तैरते देखा जा सकता था। वैंकूवर शहर को मुल्क के दीगर हिस्सों से मिलाने वाली ट्रांस कनाडा हाईवे का एक हिस्सा पानी में डूब गया। कनाडा की सबसे बड़ी बंदरगाह पोर्ट ऑफ वैंकूवर पर सैलाब और लैंड स्लाइडिंग के बायस खुराक, ईंधन और दूसरी अशिया की तरसील मुअत्तल है। रॉयल कैनेडियन माउंटेड पुलिस के मुताबिक लैंड स्लाइडिंग में फंसी गाड़ियों की तादाद का अंदाज़ा ताहाल नहीं लगाया जा सका है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि हम हर तरह से हर सूरत में तूफ़ान में फंसे लोगों की मदद करेंगे। सूबाई वज़ीर ट्रांसपोर्ट रॉब फ्लेमिंग ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बताया कि ये सदी का बदतरीन तूफ़ान था। इससे कबल सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में मौसम गर्मा के दौरान आने वाली रिकॉर्ड शिद्दत की हीट वेव ने 500 से ज़ायद अफराद की जान दी थी, जबकि बेकाबू आग ने एक कस्बे को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया था। अलावा अज़ीं रवां माह के आगाज़ में सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में पाँच अशरों के दौरान पहली बार एक तूफ़ानी बगोला भी देखा गया था।
ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद छः लाख आठ हज़ार सात सौ अठारह तक जा पहुँची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी देखने में आ रही है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद सत्रह लाख छप्पन हज़ार आठ सौ तेईस तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें उनतीस हज़ार चार सौ इकतीस हो गई। मुल्क भर में सत्रह लाख तीन हज़ार आठ सौ अट्ठानवे से ज़ायद मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की तादाद छः लाख आठ हज़ार सात सौ अट्ठारह तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद नौ हज़ार नौ सौ पचास है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चार लाख छत्तीस हज़ार चौरासी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बाइस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार पाँच सौ अड़तालीस तक पहुँच चुकी है।
कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में तीन लाख तीस हज़ार आठ सौ इकतीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि तीन हज़ार दो सौ चार अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद दो लाख तेरह हज़ार छः सौ बयासी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद दो हज़ार दो सौ इक्यासी है।
चीन अमेरिका को मुआशी मैदान में शिकस्त देकर दुनिया का अमीर तरीन मुल्क बन गया है। ब्लूमबर्ग के मुताबिक गुज़िश्ता दो दहाइयों में आलमी दौलत में तीन गुना इजाफा रिकॉर्ड किया गया। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
चीन अमरीका को मुआशी मैदान में शिकस्त देकर दुनिया का अमीर तरीन मुल्क बन गया है। ब्लूमबर्ग के मुताबिक गुज़िश्ता दो दहाइयों में आलमी दौलत में तीन गुना इजाफा रिकॉर्ड किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर की दौलत सन 2000 में एक सौ छप्पन ट्रिलियन डॉलर थी, जो अब बढ़कर 514 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच चुकी है, जिसमें चीन का सबसे ज़्यादा एक बटा तीन हिस्सा है। चीन की मजमूई मुआशी मालियत 120 ट्रिलियन डॉलर है, जो कि सन 2000 में सिर्फ सात ट्रिलियन डॉलर थी। अमेरिका अपनी ख़राब मुआशी पॉलिसियों के सबब आलमी दौलत में सिर्फ नब्बे ट्रिलियन डॉलर्स की मिल्कियत रखता है। रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर की दौलत का अड़सठ फ़ीसद हिस्सा जायदाद की सनत से मुंसलिक है, जबकि आलमी दौलत के दो तिहाई हिस्से पर आलमी अशराफिया का कब्ज़ा है, जो आलमी आबादी का सिर्फ दस फ़ीसद हिस्सा है।
भारत के साबिक क्रिकेटर और सियासतदान नवजोत सिंह सिद्धू 20 नवंबर को पाकिस्तान का दौरा करेंगे। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
भारतीय मीडिया के मुताबिक साबिक भारतीय क्रिकेटर और कांग्रेस के रहनुमा नवजोत सिंह सिद्धू 20 नवंबर को करतारपुर का दौरा करेंगे और मजहबी रसूमात अदा करेंगे। ये नवजोत सिंह सिद्धू का पाकिस्तान का दूसरा दौरा होगा। नवजोत सिंह सिद्धू ने वज़ीर आज़म इमरान खान की दावत पर 2019 में करतारपुर राहदारी के इफ्तिताह पर पाकिस्तान का दौरा किया था। भारत वापसी पर इंतहा पसंद हिंदुओं ने नवजोत सिंह सिद्धू के खिलाफ मुहिम चलाई थी और उन्हें पाकिस्तान मुंतकिल होने का मशवरा दिया था। सिद्धू ने इंतहा पसंदों का दबाव मुस्तरद करते हुए मुस्तकबिल में भी पाकिस्तान जाने का ऐलान किया था।
एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीज़ों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से चार लाख चौंसठ हज़ार छः सौ तेईस हलाकतें हो चुकी हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद पच्चीस करोड़ अट्ठावन लाख अस्सी हज़ार नौ सौ अट्ठाईस तक जा पहुँची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात इक्यावन लाख बयालीस हज़ार एक सौ साठ हो गई, जबकि तेईस करोड़ बारह लाख बासठ हज़ार दो सौ तिरासी कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक सात लाख सत्तासी हज़ार नौ सौ चौरासी अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चार करोड़ बयासी लाख सत्तासी हज़ार नौ सौ चौरासी हो चुकी है, एक अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से चार लाख चौंसठ हज़ार छः सौ तेईस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ चवालीस लाख अठहत्तर हज़ार पाँच सौ सत्रह मरीज सामने आ चुके हैं। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात चौहत्तर हज़ार दो सौ दो तक जा पहुंची हैं, जबकि केसेस चौरासी लाख अस्सी हज़ार नौ सौ छियासी हो चुके हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में उनसठवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार आठ सौ बीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि ममलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद पाँच लाख उनचास हज़ार तीन सौ उनतालीस तक जा पहुंची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.